है आज के इस वीडियो है मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने फोन को मोडिफाई कर सकते हो एंडॉइड पी याने एंडॉइड 9.0 के जैसा तो इससे पहले मैं आपको बताना चाहते हो यह आप लोग अपने फोन को एंडॉइड वर्शन को चेंज नहीं कर सकते हैं सिर्फ अपने फोन के लुक को 80-90% एंडॉइड पीका जैसा मोडिफाई कर सकते हो तो विदाफ वेस्टिंग अन्वाट टाइम लेस गो फो फो इट तो इसके लिए आपको 3 एप्लिकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा तो सबसे पहले जो एप्लिकेशन है वह नुबा लॉंचर सेकेंड में पिक्सेल आइकोन टैक एंड लास्ट में मेटेरियल नौटिपिकेशन सेटिंग तो इस सारे एप्लिकेशन का लिंक में नीचे दे दूँगा तो सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा नुबा लॉंचर म na n बाद जाना पड़ेगा आपको लू केड पील आपचन में तो वहां से आपको चुछ करना पड़ेगा आइकोन थेम के उपर द्यान आपके सामने त्री और अपसन देखने गेशन यको मिलेगा जहां से आपको पिक्सेल आयकोन पैक को सेलेक कर आपका अपड़ेगा उस उसके बाद आपको white padding को large कर देना है and height padding को भी आपको large कर देना है उसके बाद आपको simple सा back कर देना है then आपका जो nova setting है पुड़ा complete हो गया है तो आप अपने phone को देखेंगे तो आप देख पाएंगे आपका phone का interface पूरा change हो गया है और search भर भी आपको button में देखने को मिल जाएगा android PK जैसा जैसे के आप लोग swipe up करेंगे तो आपके समने android 9.0 या PK जैसा फिल भी मिल जाएगा और उपर की तरफ आप लोग देखेंगे तो आपको search word देखने को मिल जाएगा जहां से आप apps को search कर पाएंगे बाट यहां पर जो टैटास word है वो अभी तक change नहीं हुआ है तो उसके लिए आपको जाना पाड़ेगा material notification setting पर जहांसे आप लोगों के सामने न्यू पेज ओपन होगा जहां पर के साइड में आपको आप का button दिख जाएगा जहांसे आप बले button को आपको on कर दिना है और उ यहां पर जो फॉल्ट है टैटास word अभी तक अपडेट नहीं हुआ एंडुएट फीके जैसे आपको मिल जाएगा बट कुछ दिनों के अंदर यह आपडेट हो सकते है तो आज के वीडियो पास इतना ही था अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करो कमेंट करो सेयर क को अफानली थैंक्स पर वाचिंग आपको लोगाएंगा था था वाचिंग रूचिंग वाचिंग आपको देर्स नहीं है।